आज हम बनाएंगे gobi paratha और आपको बताएंगे पराठा बनाने का ऐसा सीक्रेट टिप्स जिससे आपके पराठा बेलते समय बिल्कुल नहीं टूटेंगे। आप भर भर के स्टफिंग डालने के बाद भी आसानी से पराठा को बेल सकेंगे और आपको अब फूले फूले पराठा बन जाएगा। इस वीडियो को पूरे देखने के बाद आगे जाके आपको स्टफिंग पराठा बनाने में कभी भी दिक्कत नहीं आएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पराठा बनाने के लिए हमने लिया है गोभी, हरा धनिया, हरी मिर्ची, जिंजर। इन सबको मैंने धो के तैयार करके लेने वाली हूँ। यहाँ पे मैंने गोभी 500 ग्राम लिया है, जिंजर का 1 इंच का टुकड़ा और 2 हरी मिर्च, ये तीखा वाला है। तो देखिए फ्रेंड, यहाँ पे मेरे पास चॉपर है, चॉपर में मैं बारीक करने वाली हूँ। आपके पास चॉपर नहीं है तो आप घिस के ले सकते। चॉपर में बहुत अच्छा बारीक हो जाता है एक बारी में और आपको 2 बारी में पूरा कंप्लीट हो जाएगा गोभी बारीक करके। तो इसको दिखाती हूँ मैं। देखिए बहुत सारे भरने के बाद ध्यान रखना है, ये हैंड का है, इसका इलेक्ट्रिक से नहीं चलते हैं, तो मैं ऐसे करके लेती हूँ। इसको धीरे धीरे करना है, अदरवाइज़ इसके रस्सी जो है ये नाजुक रहती है। तो देखिए ये बहुत अच्छा काम करता है और कांदा काटने को भी आपके आसान पड़ जाता है। देखिए फ्रेंड, ये कितना अच्छा बारीक हो गया है। तो मैं इसको निकाल के लेती हूँ। निकालते समय ऐसा एक कपड़ा के ऊपर निकालना है ताकि हमें इसका जो पानी है उसको निचोड़ के निकाल देना है। पानी रहेगा तो बेलते समय प्रॉब्लम आ जाता है, इसलिए इसे हम निकाल देंगे। और देखिए ये कितना अच्छा बारीक बन गया है एक बारी में। तो मैं पूरे करके लेती हूँ। इसको हम ऐसे ही अभी स्क्वीज़ करके पानी निकाल देंगे। इसमें ज़्यादा पानी नहीं है, देखिए गोभी ड्राई था, देखिए बिल्कुल इसमें पानी नहीं है। इसको हम रख देंगे थोड़ी देर के लिए, तो पानी रहेगा तो कपड़ा में एब्जॉर्ब हो जाएगा। आगे हम आटा को तैयार कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने लिया है 3 कप गेहूं के आटा। इसमें डाल देंगे मैदा 3 टेबलस्पून और नमक। यहाँ पे जो सीक्रेट टिप्स है वो है, कभी भी आपको स्टफिंग पराठा बनाना है तो आप मैदा ज़रूर डालें, तो आपको बेलते समय कोई दिक्कत नहीं आएगा और आपके पराठा नहीं टूटेंगे। पानी डालेंगे हम धीरे धीरे, धीरे धीरे डालना है और पराठा के आटा को आपको सॉफ्ट बनाना है, एकदम सॉफ्ट डो बनाना है, स्मूथ बनाना है अच्छे अच्छे। तो अच्छे से मसल के भी लेना है। यहाँ पे मैंने तेल डाल देती हूँ 1 टेबल स्पून और अच्छे से मसल के लेंगे। 5 से मिनट तक मसलते रहेंगे। जितना आप अच्छा डो बनाएंगे उतने अच्छा फुगी फुगी पराठा बनेगा। तो मैं ये करके लेती हूँ और हमें यहाँ पे आटा को 10-15 मिनट तक छोड़ देना है, इमीडिएटली नहीं बनाएंगे। तो मैं ढक्कन लगा के रखने वाली हूँ और पट-, पराठा के तैयारी करते हैं स्टफिंग का। तो ये देखिए फ्रेंड, कपड़ा में पानी एब्जॉर्ब हो गया है। ये देखिए पानी निकल गया है इसका।
थोड़ा सा पानी आप स्क्वीज़ कर सकते हैं ज़ोर लगा के, तो पानी रहेगा तो निकल जाएगा, पानी रहेगा तो बेलने में दिक्कत आएगा। तो देखिए ये अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें डाल देंगे मसाला। देखिए मसाला मैं बहुत सारे नहीं डालती हूँ। यहाँ पे धनिया पाउडर डाल देंगे वन टीस्पून, Chaat masala half teaspoon, जीरा वन टीस्पून, लाल मिर्ची पाउडर यहाँ पे डालेंगे, कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर, लेकिन कम डालेंगे, हाफ टी स्पून लाल मिर्ची पाउडर डाल देंगे, क्योंकि हम हरी मिर्ची भी डालने वाले हैं, इसीलिए आप ज़्यादा तीखा खाना पसंद करते हैं तो आप डाल सकते हैं। तो मैं हरी मिर्ची डालती हूँ, Ginger डाल देंगे और हरा धनिया, हरा धनिया भर भर के डाल देंगे। हरा धनिया से पराठा में बहुत अच्छा फ्लेवर आते हैं। तो इन सबको अच्छे तरह मिक्स कर लेंगे। मिक्स करते समय आपको अच्छे अच्छे मिक्स करना है। जो मैंने कश्मीरी लाल मिर्ची डाली है उसका रंग आ जाएगा, थोड़ी मिक्स करेंगे तो ये आएगा, सब पूरी तरह से मिक्स हो जाएगा चारों तरफ से, तो ये अच्छा रंग आ जाएगा। तो देखिए फ्रेंड इसका रंग देख सकते हैं। और नमक आपको बाद में डालना है एंड में, जब आप पराठा बनाते लेंगे तभी। पहले डालेंगे तो उसमें पानी निकलने लगेंगे और पराठा टूट जाएगा। तो मैं अभी बेलने को लेने वाली हूँ। तो देखिए फ्रेंड पराठा के बेलने के लिए जो टिप्स है वो मैंने यहाँ पर आपको बताने वाली हूँ। यहाँ पे मैं राइस फ्लोर यूज़ करती हूँ हमेशा, आप चाहे तो मैदा यूज़ करते कर सकते हैं, आपके पास राइस फ्लोर नहीं है तो। उससे क्या होता है, आपके पराठा बिल्कुल नहीं टूटेंगे और अच्छे से क्रिस्पी पराठा बनता है राइस फ्लोर से। तो देखिए यहाँ पे एक गोल ले लेती हूँ, ये नॉर्मल रोटी के गोल से थोड़ा बड़ा लिया है मैंने, और यहाँ पे थोड़ा सा ही बेल के लेना है। आपको पराठा बनाने का आदत है तो हाथ से गोल कर सकते हो और स्टफिंग भर सकते हैं। यहाँ पे मैं बहुत सारे स्टफिंग भरने वाली हूँ। बहुत ज़्यादा स्टफिंग भरने से पराठा बहुत टेस्टी बनती है। आपको अगर आदत नहीं है तो आप पहली बारी में ट्राई मत करना, थोड़ा कम डाल के ट्राई करके देखना। और कॉन्फिडेंस है तो बहुत सारे डाल देना, आपको गारंटी है पराठा नहीं टूटेंगे। राइस फ्लोर से बेलने से पराठा नहीं टूटती है। देखिए, और हाथ से ही गोल बना के लेने का है, धीरे धीरे जितना बड़ा हो सके उतना आपको हाथ से बना के लेना है। और इसमें जो हवा है वो निकाल देना है, अदरवाइज़ पराठा टूट सकती है। तो हल्का हाथ से हम ऐसे बेलेंगे धीरे धीरे, हल्का हाथ से ही बेलना है। यहाँ पे मैं बहुत बड़े बेलती हूँ, मुझे बड़े बेलना पसंद है। आपको आदत नहीं है तो आप पहली बारी में ट्राई मत करना, मीडियम साइज़ या छोटे बनाना। यहाँ पे मैं बहुत बड़े किंग साइज़ का बनाने वाली हूँ।
जैसे आपको रेस्टोरेंट होटल में मिलता है बड़े बड़े पराठा, वैसे ही बना के लेने वाली हूँ। और देख सकते हैं इसका जो दिख रहा है अंदर का स्टफिंग, ये पकने के बाद बहुत अच्छा क्रिस्पी बनती है और इसका टेस्ट बहुत बढ़िया आता है। तो हम डाल देंगे तवा पे। यहाँ पे मैं रेगुलर तवा यूज़ कर रही हूँ, आप नॉन स्टिक का भी यूज़ कर सकते हैं। देखिए डालने के बाद इमीडिएटली नहीं पलटना है, एक दो मिनट के बाद ही पलटना है। और देख सकते हैं आप इसके यहाँ पे मैं घी यूज़ करने वाली हूँ, आप चाहे तो तेल भी यूज़ कर सकते हैं। पराठा में तेल और घी भर भर के डालेंगे तो अच्छा टेस्ट बनता है। तो मैं दोनों बाजू से डालने वाली हूँ, उसके बाद ही पलटने वाली हूँ। और आप अभी ये देख सकते हैं कितना अच्छा फूलेगी, इसके रंग देख सकते हैं आप। तो इसे हमें गोल्डन ब्राउन करना है, अच्छे अच्छे इसको फ्राई करके लेना है। ये पराठा को आप रख के खा भी सकते हैं, थोड़ा कम आप सेकेंगे और बाद में जब खाएंगे तब आप सेक के भी ले सकते हैं, ऐसा भी आप कर सकते हैं। देखिए फ्रेंड, इसके रंग आप देख सकते हैं कितना सुंदर बने हैं। इसको मैं काट के दिखाती हूँ अंदर से। अंदर से इसका जो स्टफिंग है वो इतना टेस्टी बनता है। और मैं बहुत मसाला यूज़ नहीं करती हूँ, जितना ज़रूरत है उतना ही मसाला यूज़ करती हूँ। बहुत ज़्यादा मसाला से ज़्यादा टेस्टी नहीं बनता है, ये बात भी आप ध्यान रखना। तो फ्रेंड, मेरी रेसिपी पसंद आई तो कमेंट करके ज़रूर बताना। मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलना। फिर मिलेंगे और एक नया रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।